खालो बच्चों स्वागर आप सभी का साइंस एंट फान 910th 11th के यूट्यूब चानल पे जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं मैं रीमा घरी आपकी SST एडुकेटर क्लास 9 वालों की नराजगी को दूर करते हुए ले आई हूँ पूरा Food Security का One Shot इस लेक्चर के बाद आपकी Complete Economics मेरे इस चानल पे इस साल 2023-24 के सेशन के लिए हो जाएगी एकदम खलास यूगि हमने कर लिया है पालंपूर का One Shot, People as a Resource, Poverty and last हमारा Food Security बचा था तो वह भी मैं आपके लिए आज लेके आ गई हूँ Complete NCRT की Explanation मिलेगी हर एक टॉपिक अच्छे से सरल भाशा में आपको समझाया जाएगा और साथ ही साथ आपको मिलेंगे इसके NCRT questions भी solved इसी सेशन में तो कहीं और भटकने की आवशक्ता बिलकुल भी नहीं पढ़ने वाली है तो बस जल्दी से अपनी NCRT को ले लीजे हा है तो हमारी एप पे आपको PPT मिल जाएगी बिलकुल मुफ्त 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 में आप डाउनलोड कर सकते हैं और सारे नोट्स अपने इससे बना सकते हो यूकि यह आपकी NCRT का Compact version है जहां हर एक NCRT का important aspect डाला गया है और जो not so important था वो छोड़ा गया है बस तो आई जल हम बात करने वाले हैं कि हमारे देश में food secure है या insecure है अब आप लोग के दिमाग में आएगा मैं लोग तो insecure होते वे सुने हैं food भी insecure होता है क्या आपकी तरक्की से लोग तो insecure होते वे सुने हैं लेकिन खाना भी insecure होता है क्या तो yes बच्चो यहाँ पे food security का मतलब होता है कि food यानि कि खाना हर एक देश का बच्चा बच्चा बड़ा बड़ा बुड़ा खाए this is known as food security यानि कि food सभी लोगों के लिए available हो खाना हो जो वो खा सके इसका मतलब है food security तो पूरे इस chapter में हम कौन food insecure है food insecurity कैसे होती है सरकार उसको कैसे ठीक कर रही है क्या क्या नई नई schemes लाई है यह चुटी चुटी प्यारे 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 concepts हम पढ़ने वाले हैं तो let's begin with the chapter with the josh जैसा मेरे में है वैसा ही आप लोगों में होना चाहिए ठीक है जितना आप enjoyment के साथ पढ़ेंगे उतना आपको अच्छे से chapter समझ में आएगा तो मेरे बच्चो food security का मतलब होता है ये इसकी definition तीन शब्दों पे dependent है पहली है availability दूसरी है accessibility और तीसरी है affordability तो आओ एक-एक करके इन तीनों को बच्चो हम पढ़ लेते हैं food security के तीन dimensions देखें बच्चो जब भी आपको आएगा explain the three dimensions of food security तीन नंबर में आपको ये question लिखना हुआ ठीक है तीन aspect कौन से होगे availability of food यानि कि जितना भी food produce हो रहा है within the country या जो भी हम import भी करा रहे हैं वो सभी food सबके लिए available हो यानि कि पढ़ा हुआ हो दूसरा accessibility accessibility का मतलब होता है कभी-कभी खाना तो होता है लेकिन हम उस तक पहुँच नहीं सकते या खाना हमारे तक पहुँच नहीं सकता inaccessible होता है तो accessible भी होना चाहिए खाना बचो food हमारे लिए accessible भी होना चाहिए हमारे within the reach होना चाहिए फिर आता है affordability affordability का मतलब होता है बचो कि हर एक individual के पास इतना पैसा हो इतना रुपया हो कि वो खाना, safe खाना, nutritious खाना क्या कर सके? ले सके, परचेज कर सके. तो ये तीन dimensions पे depend करता है food security. Now, क्या जरूरत है भाई, food को secure करने की ऐसा क्या है? क्यूंकि बच्चों, हमारे भारत देश में poorest section जो है, वो almost food insecure रहते हैं. साथी साथ, जो लोग poverty line से उपर हैं, वो भी कभी-कभी food insecurity को face करते हैं. जैसे कि कोई natural calamity आ गई, अभी coronavirus आया था, इन सभी cases में food insecure हम जैसे लोग भी हो जाते हैं, food security, कैसे food security affect होती है, एक calamity के time पे, calamity बेटा होता है, कोई भी natural calamity, flood हो गया, drought हो गया, या फिर earthquake हो गया, है ना, यह सारी natural calamity है, जिसमें human का कोई रोल नहीं है, भगवान की तरफ से एकदम disruption होई, और भाया, कुछ ना कुछ गडबड हो गई, तो let's take an example, कि ए hello, drought होई, जिसकी वज़े से बच्चो सारी production पे effect आएगा, अगर कोई भी natural calamity होगी, तो बेटा क्या होगा, in short, आप लोगों पे क्या आएगा, production पे impact आएगा, सारा उक्का, अब ही production पे impact आया, इससे food की availability कम हो गई, जितनी होनी चाहिए, लोगों के लिए, उससे कम हो गई तो क्या करना पड़ेगा बच्चो, अब इस shortage of food की वज़े से, जो prices होंगे, वो एकदम सिफर करके भागेगे, तमाटर याद है, तमाटर का case, अभी यही एक दो महीने पहले की तो बात है, तमाटर का price इतना बढ़ गया था बच्चो, कि McDonald's ने भी अपने burger से तमाटर को न हो गई थी, तो high prices में कुछ लोग इसको afford नहीं कर पाते हैं, अब ऐसी situation जो arise होती है, अगर ऐसी calamity बहुत समय तक रह जाए, over a long period, तो क्या हो जाएगा, इससे situation आ जाएगी starvation की, ममा I am starving, give me something to eat, starving मतलब बहुत भूक लग रही है, मुझे तो यह पढ़ाते वे भूक लग यम्मी यम्मी मोमोज, यम्मी यम्मी चोले बटूरे दिमाग में आ रहे हैं, है ना, क्या-क्या पसंद है आप लोग को, आपका favorite food क्या है, बताइए ज़रा comments में, आपको क्या-क्या पसंद है भईया, मुझे तो अभी चोले बटूरे याद आ रहे हैं, मसाला डोसा याद आपको एक्तम से food के बारे में सुनते ही क्या याद आ रहता है, so a massive starvation might take a turn of famine, और अगर बहुत ज़्यादा ही भुकमरी चाह गई, तो इससे क्या हो जाएगा, famine, तो बच्चों, famine क्या होता है, मैं आपके लिए definition obviously लेके आई हूँ, famine एक ऐसा time period है, जहां बहुत मौते हो ज लगते हैं, घडियां दिखने लगती हैं, तो यह है famine, यह बच्चों एक क्या कहते हैं, picture है आपकी NCRT की, जिसमें आपको दिखाया गया है, बेंगॉल फेमाइन के दौरान एक family अपना village छोड़के जा रही है, बिटा, बेंगॉल फेमाइन was the most devastating famine in 1943, क्योंकि इस famine के बाद 30 लाक लोगों की मृत्यों हो गई थी बच्चों, 30 लाक पीपल मर गए थे इस famine में, and you won't believe, इसका reason पता है क्या तो उन dimensions में से, accessibility, accessibility नहीं था उनके वास, खाना, तो accessibility की वज़े से, यहां पे food insecurity हो गई थी, ठीक है बच्चों, food insecure group or sections of society, अब बच्चों क्या होता है, कुछ लोग insecure रहते हैं for most of the time period, जैसे की आपका rural areas में, urban areas में, अब rural areas में कौन food insecure होंगे, आप खुद बता सकते हैं बच्चों, यह बना के भी लिख सकते हैं, यह आपके NCRT का भी question है, आप बना के भी लिख सकते हैं कि rural areas में कौन गए, जो छोटे-मोटे काम कर रहे हैं, बार्बर, वाशरमेन, यह सारे लोग हो गए, self-employed workers हो गए, यह food insecure हो जाते हैं, वहीं urban areas में ऐसे लोग, जो छोटी-मोटी occupations में लगे हुए हैं, साती-सात casual labors हैं, जैसे की painters, electricians, यह सब भी क्या होते हैं, बच्चों, food insecure होते हैं, सबसे ज़्यादा highly affect होते हैं, अब इस पे दो कहानिया हैं, एक रामू की कहानी है, और इसके बाद एक और कहानी है, एहमद की, तो आईए सबसे पहले हम रामू की कहानी पढ़ते हैं, रामू एक casual labor की तरह काम करता है, agriculture field पे रायपुर village में, रायपुर village में, उसका सबसे बड़ा बेटा, सोमू, doesn't it sound like chomu, but yes, सोमू, जो की 10 साल का है, वो भी काम करता है, सत्पाल सिंग के पास, उनके भेड़ बक्रियों को manage करने में, उसका manager है वो भेड़ बक्रियों का, actually इसको बोलाता है, पाली, पाली is the person who looks after cattle, तो यह वो काम करता है, अब सोमू को इस सब क रामों के लिए सर्पाल सिंग जी 1000 रुपे देते हैं, ठीक है, पुरे साल यह काम करता है, पुरे साल, अब रामों के तीन और बेटे भी है, साथ में दो और बेटिया भी है, छे टोटल बच्चे हैं, जिसमें से एक सोमू और पांच और है, साती साथ बच्चों बाकी जो थोड़े चोटे हैं, वो अभी काम धंदा नहीं कर सकते हैं, उनकी बीवी है, जिनका नाम है सुनहरी, वा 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 वा, सुनहरी बीवी, सुनहरी बीवी भी एक पार्ट टाइम जॉब करती है, हाउस क्लीणर की तरह, वहाँ कैटल का काव डंग होता है, जैसे गोबड, वो समालती है, समालती मतलब साफ वाफ करती है, अब इस काम के बदले उनको मिलता है आधा लीटर दूद, और साथ में कुछ पकीवी सबजियां और कुछ कच्ची सबजियां, इसके साथ साथ जब भी busy days होते हैं, तब वो अपने बीवी, अपनी पती का भी हाथ बटाती है फील्ड पे, ठीक है, फार्मिंग फील्ड पे, अब agriculture तो एक seasonal activity है, तो रामू भी तो कुछ महीने के लिए खाली बैठता होगा, उन खाली महीनों में रामू क्या करता है, रामू छोटे मोटे जॉब ढूटने लग जाता है, अब जब उसको जॉब मिलती है, तो कभी तो भ रामू को difficulties face करनी पड़ती है, उसके बच्चों को भूके पेट सोना पड़ता है, तो ये ये problems रामू जी face करते हैं और ये food insecure है, उन चार महीनों में जब इनके पास काम नहीं है, seasonal activity है न अगरी कल्चर जब उनके पास काम नहीं है, तो ये रामू की कहानी थी, मैं इससे क्य सिखे, अभी बताएंगे, लेकिन आप से याद रखना के रामू जी उन दिनों खाली बैठते थे, जिन दिनों उनके पास काम नहीं होता था, अब आए एहमद जी, एहमद जी क्या है, ये एक रिक्षा चलाने वाले बंदे हैं, बैंगलॉर में, बैंगलूरू बोलते हैं, जिसे, अब वो शिफ्ट हो गया है, जुमरी तलईया से, अपने तीन भाई, दो बहीने, और साथ ही साथ, बुड़े माबाप के साथ, वो रहते हैं जुग्गी में, और साथ ही साथ, वो अपने सर्वाइवल के लिए, डिपेंड करते हैं, डेली अर्निंग्स पे, जो उसक रिक्षा चला के आती हैं, हाउएवर, उनके पास कभी-कभी तो भहिया, सिक्योर्ड एंप्लॉइमेंट, कोई सिक्योर्ड एंप्लॉइमेंट थोड़ी है, कई दिनों में तो उनके पास इतना पैसा आ जाता है, कमा लेते हैं, वो अपनी सवारियों से, कि वो सेव भी कर ल लाइन होते हैं, उस कार्ड को दिखा के राशन की दुकानों पे आपको थोड़े कम दाम पे राशन मिल जाता है, PDS सिस्टम की तरह, PDS सिस्टम क्या है, अभी बस आपको और 15 मिनिट में पता चल जाएगा, 10 मिनिट में पता चल जाएगा, for below poverty line people, अब इसी से एहमाद जो ह किसी तो वो kerosene oil provide करते थे, लेकिन अब तो gas stove आ गये हैं, तो उसके लिए kerosene oil की आवशकता नहीं पड़ती, तो daily use के लिए उनको क्या मिल रहा है, यह आपकी NCRT में है, box में, पूदी स्टोरी, उनको यह essentials मिल जाते है, half of the rate of the market price, और monthly stock उनको मिल जाता है, पूरे बंत का इन दिस वे एहमद जो है, वो at least अपना survival कर लेता है, बहुती कम earnings के साथ अभी, तो बच्चों यह दो कहानी क्या दिखाती है, hunger की situation दिखाती है, अभी आगे आएगा इसके बारे में, hunger की situation बताती है, अगर आप देखो, जो वो चोमू, I mean सोमू वाली कहानी थी, रामू वाली, वहाँ पे वो फेस कर रहे थे, seasonal hunger, और यहाँ पे एहमद वाली कहानी में, वो फेस कर रहे है, chronic hunger, अभी इसके बारे में आगे आएगा, chronic hunger मतलब एक particular time पे है खाना, फिर नहीं है, फिर है, फिर नहीं है, जब पैसे आ रहे हैं तो है, जब नहीं आ रहे तो नहीं है, लेकिन seasonal में एक particular duration of time period, जब farmer काम कर रहा है तो पैसा फिर भी है, लेकिन जब बिल ये दो stories दिखा रहे हैं, चलिए बच्चों, आगे चलते हैं, कह रहे हैं हमारा social composition जो है, उसके तहट, SC, ST, OBCs, ये कुछ low section of societies कहलाते हैं, people, इनसे काफी affect होते हैं natural disaster से, who have to migrate to other areas in search of work, amongst the most food insecure people, now a high incidence of malnutrition prevails among women, बच्चों, women भी बहुत phase करती हैं, आपको पता है, औरतों की body में बहुत hormonal changes होते हैं, शादी से पहले भी, शादी के बाद भी, बच्चा पैदा भी वो करती हैं, फिर feed कराना, nursing करना, ये बहुत सारी चीज़ों में, उनकी human body बहुत खाना मांगती हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी families हैं, जो औरतों को दूद, fruits, try fruits, ये basic necessities की चीज़े भ हो जाती हैं, बहुत सारी proportion of pregnant women, पांच साल से कम के बच्चे, nursing women, सब food insecure कहलाते हैं, food insecure people जो है, वो disproportionately कुछ areas में ज्यादा और कुछ areas में कम हैं, for example, ये भी आपका NCRT का question है, उत्तर प्रदेश, eastern, southern, eastern parts, बिहार, जारकन, और इसा, वेस्बेंगौल, चत्यसगर, मद्यपर जादा गरीब लोग food insecure लोग पाए जाते हैं, ये आगया hunger के बारे में बच्चो, ये आगया chronic hunger के बारे में, ये आगया seasonal hunger के बारे में, जो अभी आपको बताया, और ये सारा जो है, आपको explained written form में है, कि एक ऐसा consequence है, जहां पे diets जो है, वो basically quantity और quality से determined होती जहाती है, आज बहुत सारा कल कम, आज अच्छा तो कल बुरा, और यहां पे harvesting और sowing के time पे बहुत सारे लोग involved होते हैं, लेकिन उसके बाद बूखे रह जाते हैं, तो यह हो गया बच्चो, seasonal hunger, ठीक है, यार मैं कुछ questions सोची थी आपसे पूछने के, कि मैं साथ-साथ कुछ questions पूछू, तो let me just ask a question चलिए, आप मुझे बताईए, comments में जल्दी से बताईए, तीन ऐसे factors जो affect करते हैं food insecurity को, actually dimensions of food security, तीनों के नाम comments में लिखतीज़े, चलिए, आगे चलते हैं बच्चो इसे के साथ, clear है इतना अप लोग को, यहां तक अगर कोई भी doubt आया है, तो guys you can ask in the comment box, मैं सब के comments पढ़ती हूँ, तो hunger has chronic and seasonal dimensions, poor people suffer from chronic hunger, due to very low income and are food insecure all the times, in rural area, seasonal hunger is caused, क्योंकि farming is a seasonal activity, urban areas में भी seasonal hunger होता है, कुछ casual type workers के लिए, जैसे कि construction workers को, rainy season में काम नहीं मिलता है, ice cream sellers का काम आधे से भी आदा हो जाता है, तो यह कुछ chronic और seasonal hunger के examples के साथ दिया हुआ है, नाओ, क्या ज़रूरत है बच्चो, self-sufficiency की, यानि कि हमारे भारत देश में ही, अच्छे से खाना पकाया, बनाया जाए, क्यूंकि हमें बहुत सारी population का पेट भरना है, हमें cyclone, drought, ऐसे natural calamities से कभी कोई problem आ जाए, तो हमारे पास food, you know, sufficient होना चाहिए, to reduce the import of food grains, food grains का import हमें भार से ना कराना पड़े, साथ ही साथ, prices of food grains को control करने के लिए, यह कुछ कारण है जिसकी वज़े से, हमें self-sufficient होना पड़ेगा food में, you can screenshot this line, क्यूं हमें food के लिए self-sufficient होना पड़ेगा, because of this reason, okay, okay, now, India is aiming at self-sufficiency, जब से हम आजाद होए हैं, independent होए हैं, तब से हमारा देश मेहनत कर रहा है, self-sufficient होने के लिए, and you know what, green revolution आने के बाद, यह सपना भी हमारे भारत देश का पूरा हुआ, हम लोग almost तरीके से self-sufficient हैं, साथ ही साथ, हमारे भारत देश में जब से green revolution आया, कोई भी फेहमाइन का case नहीं आया है, India adopted a new strategy of green revolution, देखे आगे भी green revolution के उपर एक slide आने वाली है, जो हम आने explain किया है, लेकिन मैं आपको अभी कर देती हूँ, क्योंकि नाम आ चुका है, green revolution was introduced in mid 1960s, यह आपने पालंपूर चाप्टर में भी मैंने आपको पढ़ाया है, mid 1960s में आया, और इसमें उन्होंने basic चीजें, जैसे कि availability, आपका modern farming techniques, HYV seeds, chemicals, fertilizers, use करें, जिससे farming की production बहुत ज़ादा बड़ी, in less time, तो यह basically revolutionize कर दिया, चार गुना खेती को बढ़ा दिया था, green revolution ने आकि, उस time की प्राइम मिनेस्टर इंद्रा गांधी जी ने officially record किया था, green revolution ने क्या-क्या तरक्षियां की, और इसी से, actually green revolution is associated with the production of wheat and rice, तो इसको wheat revolution का भी नाम दिया गया, July 1968 में, one marker question बन सकता है, और इसी से food grains की production काफी बढ़ी भी, पहले कह सकते हो, उत्तर प्रदेश में 44.01 था, आपका मद्धे प्रदेश में 30.21 मिलियन टन्स था, ये था 2015-16 के हिसाब से, लेकिन आगे जाके production कितनी ज़्यादा बढ़ गई बच्चो, बढ़ गई, ऐसे ही यहाँ पे, पहले कितना था, बाद में कितना हो गया, और दूसरी बात, बिटा कई एरियाज में, production स्यादा होती, इसे पंजाब is the most prosperous state बच्चो, इन टरम्स अगरी कल्चर, पंजाब is self-sufficient, एक दाँ बढ़िया पंजाब में है, खेती, बाड़ी and all, लेकिन बाकी और जगाओं पे, West Bengal is low in this, MP is low in this, तो अलग-अलग अरियाज का, अलग-अलग डेटा है, ठीक है बच्चो, चलिये चलते हैं, हम आगे food security इन इंडिया पे, तो food security कहती है बच्चो, कि India has become self-sufficient in food grains, तीस सालों से ही हमारा भारत देश food secure है, क्यूंकि variety of crops जो हैं, वो all over the country में उगाई जाती है, availability of food grains, बलकि जब adverse weather conditions या कुछ भी होता है, तब भी हमारी सरकार ensure करती है, कि खाने की कोई भी कमी ना हो, अभी ये system दो basis पे depend करता है बच्चो, एक है buffer stock और दूसरा है public distribution system, अब मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगी proper, पूरा एक chart बना के, वो आपको मैं कहानी समझाऊंगी जिससे, आपको आगे आने वाली terms, बिलकुल अच्छे से बच्चो, अच्छे से याद हो जाएंगी, ये मेरा वादा है, वादा, आओ एक कहानी लेके चलते हैं, देखो actually क्या होता है PDA system में, मैं वो आपको बताने जारी हूँ, देखे, यहाँ मैं आपको explain करने जारी हूँ, public distribution system, यह आप साथ सद अपनी notebook में भी draw कर सकते हैं, सुधर आपको आगे भी in future ये याद रहे, बागी PPT में तो आपको मिल ही जाएगा, public distribution system में क्या होता है, देखे बच्चों क्या होता है, एक field होती है farmer की है ना, यह एक farming field है, ठीक है, यह एक farming field है, सब ही erase हो गया, सौरी बच्चों, public distribution system, PDS, यह एक farming field है, as I said, again, यहाँ पे एक farmer है, और यहाँ पे एक सरकार है, ठीक है, एक farmer, एक सरकार, यह है farmer जी, जो farming करते हैं, यह है government जी, ठीक है, अब इस government को बोला जाता है, बच्चों, food corporation of India, यानि की FCI, ठीक है, यह सरकार को बोला जाता है, अब बच्चों अक्सर क्या होता है, जितना भी एक farmer, खेती कर सकता है, for example, हम यहाँ पे, इस term को ले लेते हैं, 1000 kilos, देखी, यह quintals में मात्रा होती है, quintals में, यहाँ मैं सिव 1000 kilos से, आपको explain करने के लिए ले रहे हैं, suppose इस खेत पे, 1000 kilos गेहूं उगा पाता है, यह farmer, अब बच्चों, ऐसे case में क्या होता है, जो भी, buyer होता है, वो आता है, suppose अब यहाँ पे आए, एक buyer जी, ठीक है, यहाँ से उठके आ रहे हैं, एक, buyer जी, buyer जी कहते हैं, आरे farmer, क्या हाल चाल, कितना हुगा लेगा इस बार, लाब मुझे दे दे सारा, वो गहेगा, साब जी, मैं उगा लूँगा, साड़े, 900 किलो, आप कहोगे, मैं 50 किलो, क्यों नहीं बोला, तो 50 किलो इसले नहीं बोला, उनको doubt है, कि कही कही कीडा न लग जाए, कोई जंगली जान्मर ना खा जाए, कुछ फसल में प्राब्लम ना आ जाए, तो भाईया सेफर साइट में जादा का ले लूँगा, तो कैसे दे पाऊँगा, वो एडवांस दे के जाते हैं न, तो मैं थोड़ा कमता ही ले लेता हूँ, हर बार एक्चुली आवरेज और अन आवरेज इतना लॉस होई जाता है, खराब होई जाता है, तो भाईयर कहता है ठीक है, पूरा साड़े नौस्तो किलो मैं लेके जा रहा हूँ, और इनकी डील जो है वो हो जाती है, डन, फार्मर पाता है, पंगडा, खुश हो जाता है, फार्मर एकदम हैपी, घर जाता है, बीवी के साथ, बड़ी आराम से खाना खाता है, बच्चों को खुश कवरी सुनाता है, कि अब बच्चों पूरा बिग्या मेरा फार्मिंग, जितनी मैं करता हूँ, खुश है परिवार, हार्वेस्टिंग का टाइम आता है, इस बार उसकी खाजार की हजार किलो खेती, एकदम बढ़िया होती, अब फार्मर को तो ऐसे हैपी रहना चाहिए, है ना बई, लेकिन क्या होता है बच्चों, फार्मर हो जाता है, सैड, वो सैड हो जाता है, वो कहता है, आरे यार काश, मैं पूरे हजार किलो का ही ओर्डर ले लेता तो मुझे लॉस ना होता वो इस दुख में होता है तो बस इस दुखी फार्मर को वापिस से हैपी करने के लिए कौन आता है इसके पास बच्चों हाथ थामने आती है सरकार सरकार कहती है नोग नोग फार्मर क्या तुमारे पास कुछ भी सरपलस बचा है क्या सरपलस का मतलब एक्स्ट्रा कुछ कुछ बचा है क्या कुछ एक्स्ट्रा बचा है तो फार्मर दुबारा से हो जाता है बच्चो हापी कहता है बिल्कुल बचा है फार्म गौर्मेंट आयाफ फिफ्टी केजीज वो कहते हैं ठीक है तुम मुझे ये पचास किलो दे दो Minimum Support Price पर अब यह क्या है मैम? Minimum Support Price is the price that is determined by the government जिसके इंद फार्मर को अगर profit नहीं होगा तो loss भी नहीं होगा यारी की फार्मर उनके लागत दे देगी जिससे फार्मर को उसकी लगा होगा पैसा तो at least लिस्ट मिल जा Cocina अब इतना पैसा तो इसको मिल ही जाएगा तो फार्मर जो गवर्मेंट है वो मिनिमम सपोर्ट प्राइस पेस से खरीद लेती है अब ये क्या करती है फूड कॉर्पोरेशन ओफ इंडिया इस पूरे कलेक्टिड को कलेक्टिड राशन को किसमें रखती है बफर स्टॉक में रखती है तू भी कंटिन्यूड में आता है बच्चो ये जो बफर स्टॉक है यहां बेसिकली एक को डाउन है जहां प्रॉपर कंडिशन के साथ सारा खाना गेहूं चावल जो भी कठा होता है चीनी वो रखा जाता है अब ये बफर स्टॉक से खाना जाता है राशन की दुकानों पर बच्चो इन राशन की दुकानों का नाम होता है फेयर प्राइस शॉप जिसे प्यार से हम क्या बोलते है राशन शॉप ठीक है बच्चो तो इस फेयर प्राइस शॉप में यह बफर स्टॉक धियर धिरे करके जाता है इस बेजने की प्रॉसेस को बोल पॉबलिक, आक्चली इस पूरे को ही बोलते हैं, डिस्रिब्यूशन, सिस्टम, शेष्टरम, अब बच्चो, यह जो आपका प्राइब, फ्यर प्राइब फेर्प्राइब शॉप है, यह इशू प्राइज, इशू प्राइज मतलब जिस प्राइब बेच रहे हो, इशू प्राइस पे पूर पीपल को क्या देता है गेहूं, चावल, चीनी, दो रुपे, तीन रुपे, ऐसे किलो पे, आप गेहूं लेके जाओ, धो, दूप में सुखाओ, उसको पिस्वाओ, वो आपको 10-15 रुपे किलो पड़ेगी, मार्केट रेट है, 40-45 रुपीज, 50 र कहानी कि फार्मर बार-बार हैपी हो रहा था, बार-बार साड हो रहा था, बार-बार उसको खुशी गम दिखा रहा था, अपने हो, ठीक है, तो यह पूरा सिटुएशन है, और इसी के बारे में हम आगे के करके पढ़ने वाले हैं, और पेपर में आपके, एक्शली नोट स्रुशन होगा। राशनिंग, राशनिंग का मतलब है, पुराने समय से, Green Revolution के टाइम से, हमने ये सीख लिया कि कैसे राशनिंग करनी है food products की, कौन सा product access में available है तो उसकी availability जादा रखनी है, अगर कोई कम available है तो उसके price को बढ़ा के उसको रोक देना है, ये सारी चीज़े हमने धीरे धीरे धीर में समझाए, फिर आया integrated child development schemes, जिसके अंदर हम बच्चों के लिए nutritional value कैसे increase करे आएगा, तीसरा आता है food for work program, खाने के बदले, मलब काम के बदले खाना मिलेगा, ये हमने पोवर्टी वाले chapter में भी discuss किया, काम के बदले खाना मिलेगा, तो आईए बात करते हैं public distribution system की, वो च cured by FCI, is distributed among the poor, through government regulated ration की दुकाने, ration card दिखाना है, और ration ले जाना है, fair price shop, बेटा जी, there are about 5.5 lakh ration shop, over the country, जिसे fair price shop भी कहा जाता है, जहां food grain का stock, sugar, rice, wheat रखे जाते हैं, और बहुत ही कम price पे, market price से कम price पे, बेचे भी जाते हैं, now kinds of ration cards, तीन तरीके के ration cards होते हैं बच्चों, एक होता है अंतियोध्य card, जो poorest of poor के लिए होता है, सबसे, सबसे जादा poor के लिए, फिर आता है बच्चो, BPL card, यानि की below poverty line वालों के लिए card, और फिर आता है बच्चो, APL card, यानि की above poverty line वालों के लिए, जो poverty line से उपर है, जो poverty line के नीचे है और जो बहुत ही नीचे है, तो ये तीन cards हो गए, अलग-अलग, लोगों के लिए, सुन्दर है ना, लोग ही चलो फोटो, चालिए, अब हम बात करते हैं, National Food Security Act के बारे में, बच्चों ये लाई गई 2013 में, और इसके अंदर कोशिश की जाए कि जितना भी food हम procure कर रहे हैं, उसका 75% rural area में distribute किया जाए, and 50% urban population जो गरीब है, उनको भी बाटा जाए, तो basically जो अकठा हुआ है, वो बाट दिया जाए, Green Revolution मैंने कहा ही था, आगे एक slide आएगी, तो Green Revolution basically एक ऐसा process है, जिसके अंदर high yield variety seeds, modern farming methods, techniques, use की गई, food को secure करने के ले, National Sample Survey Organization, NSSO, यह क्या है बचो, यह एक ऐसी organization है, जो क्या करती है, has the responsibility to collect data, जो हमारे देश में census होता है, आप आगे population chapter में पढ़ोगे, वो भी यही करती है, NSSO, सारा data, literacy rate, education, health, everything, वो लोग ही एक अत्रित करते हैं, data के through, economic survey के through, वो है National Sample Survey Organization, चलिए, अब हम discuss करते हैं, current data, current status of the public distribution system, तो बचो, public distribution system, एक most important step है, जो सरकार के द्वारा लिया गया, over the years, यह policy काफी ज्यादा revise भी की गई, ताकि इसको और efficient और और targeted भी बनाया जाए, किसने किसने देखी है राशन की दुगाने, not किर्याने वाला राशन वाला, जो आक्चली राशनकार दिखा के राशन देते हैं, यह हूँ, चावल चीनी, किस-किस के घर के पास है, मेरे घर के पास भी है, जून 1997 से एक renew attempt हुआ, जिसको बोला गया, targeted public distribution system, यह introduce किया गया, जहां poor section को target किया गया, एक है revamped public distribution system, RPDS, एक है TPDS, targeted public distribution system, further in 2000, यह भी बहुत important है, बहुत important है, क्या किया गया, बच्छों और schemes लाई गई, अंते ओदे, अन्योजना, AAY, and अन्पूर्णा scheme, APS, इनका main target क्या था, poorest of the poor, and endangered senior citizen, यानि कि APS is focusing on senior citizens, and AAY is focusing on poorest of the poor, however, the public distribution system, ने बहुत सारे criticism face किये है, example के लिए hunger, जो अभी भी देखा जाता है, क्योंकि food corporation of India के go downs, बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, वहाँ rats आ जाते हैं, वहाँ condition अच्छी नहीं है, सड जाता है, राशन पढ़ा हुआ, जिसकी वज़े से लोगों तक नहीं पहुँच पाता है, साथी साथ बेटा, बहुत सारे ऐसे राशन की दुकानों के owners भी हैं, जो घपले करते हैं, यानि की ताइम पे दुकाने नहीं खोलते हैं, लोगों को से जबरदस्ती या गलत, उनको दे रहे हैं, पांच किलो और दस किलो पे ठपा लगवा लेते हैं, सरकार को दिखाने के लिए कि हमने बेच दिया, तो बहुत माल प्रिक्टिसेज, अल्डल्टरेशन, सब करते हैं वो, नाउ, अन्त योद्दे अन्योजना, अन्त योद्दे अन्योजना लॉंच की गई डिसेंबर 2000 में, इस स्कीम के अंडर, बहुत सारे poorest of poor, यानि की BPL families को कोशिश किया गया, APL में लाने के लिए, above poverty line के लिए, साथी साथ, इनको food grains provide की गई, जैसे कि 25 kg of food grains, available कराई गई, हर एक eligible family को, at a subsidized rate of just, रुपी 2 पर kg and 3 पर kg only, ठीक है बच्चो, only, एक सेकेंड, हाँ जी, ठीक है, the scheme has been further expanded, twice, जहाँ पे और 50 लाग families इसमें involved हुई, देखा जाए, धीरे, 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 टार्गेट डाला गया, इतनी families को cover करेंगे, इतने लोगों को cover करेंगे, etc., etc., under the PDS system, तो बहुत अच्छा system साबित हुआ और लोगों को पहुँचा, subsidy क्या होता है, subsidy is basically a payment that a government makes to a producer, के भाईया हन तुमें पैसे दे देते हैं, तुम इन लोगों को कम दामों पर available कराओ, यह होता है subsidy, समझ रहे हो, यह होता है subsidy, it keeps consumer prices low, बलकि इसको producers को पैसे होते नहीं मिलेंगे, लेकिन लोगों के लिए वो सस्ता साबित होगा, features of different programs introduced for ensuring food security in India, देखिए अलग-अलग system है, यह आपके में एक table बना हुआ है, मेरे PPT वाले भाहिया ने बड़ा अच्छा सा table बना है, कि public distributional system 1992 तक चला, और main focus किया गया universal, पूरा revamped PDS, RPDS 1992 में आया, 1992 तक 1992 में इसने बाकोर्ड areas को cover किया, वहीं TPDS आया 1997 में, BPL और APL families को focus किया, अन्ते योद्यान ने योज़ा 2000 में आया, poor as poor को focus किया, वन मार्कर बनते हैं इसमें से, अन्नपूर्न योजना, बुडे लोगों के लिए, National Food Security Act 2013 में आया, और household लोगों की upliftment के लिए, इन्होंने बात करी, ठीक है बच्चो, all clear, now let's move to our other topic, and that is role of cooperatives, मेटा cooperatives कौन होते हैं, cooperatives होते हैं, वो group of individuals, जो actually मिलके क्या करते हैं, profit उनका main motive नहीं होता है, उनका main motive होता है, लोगों कोई welfare करना, लेकिन साथ इसाथ थोड़ा बहुत पैसा भी कमाना, क्योंकि ये सरकार नहीं है, ये private individuals ही हैं, लेकिन focus कर रहे हैं, लोगों की help करने में, तो the cooperative are also playing an important role, in food security in India, especially in the southern and western part, हमारे या इतना नहीं है, because we are living in a northern part, लेकिन हमारे इतना लिए, सके, example दे रखा है बच्चो, चितनी भी fair shops है, जितनी भी Tamil लाडू में fair shops है, उसमें से 94% cooperatives है, डेली में सबसे बड़ा example, Mother Derry अगर आपको पता हो, कि Mother Derry ने पूरा बूत बना रहा होता है, जाँ टोकन डालके milk निकालते हो, किसको पता है, ऐसे टोकन डालते हैं, तो milk निकल के आता है, साथी साथ उनकी, you know, vegetable vending भी करते हैं, वो लोग, और इसका एक और example, Amul Dood, Amul भी एक another success story है, cooperatives की, जो पूरे world, actually गुजराद based है, और ये काफी ज़्यादा famous हुआ, it has bought about the white revolution, भी लेके आया ही है, यही सारे example है, cooperatives के, तो Tamil लाडू में हो गया, और एक ADS था, ADS की बारे में, आगे लिखा ही रहा, महराश्टर में, Academy of Development Science, यह भी एक SE institution है, जिसने grainaries available कराई, इन्होंने खोला grain banks, अलग-अलग region में, और NGO's में भी यह supply करते थे, ताकि food secure रहे, grain banks are now slowly taking shape, in different parts of the Maharashtra also, इनका effort जो था, grain banks लाने का, main motive क्या था, कि यह NGO's, और यह जितने भी, you know, low class, जहां पर actually requirement orphanages, वहां पर इनकी supply जा सके, और इनको भी food security, करवाई जा सके, तो this was your complete food security का chapter, पूरा का, पूरा chapter, अब बचे हैं, इसके NCRT questions, यह चूर्टू साही chapter है, यह बड़ा chapter नहीं है, यह मैं अपने offline में, दो class में कराती हूं, क्योंकि वहां question answers, आगे पीछे हो रहे होते हैं, discussion हो रहा होता है, पीछ पीछ में, हमें already discuss कर ली हैं, बट quickly एक बार देख लेंगे, how is food security insured in India, तो देखो, पहल तो 3 वही हो गए, availability, accessibility, affordability, और अगर 5 नमबर का आज है, तो आप buffer stock और PDS system, जो उनोंने, you know, techniques use की थी, वो भी आप लिख सकते हो, फिर आएगा, कौन से लोग, कौन से लोग है, तो rural और urban, याद है वो slide, rural areas में कौन, urban areas में कौन, आप वो भी लिख सकते हो, साथी साथ SC, ST, OBCs के बारे में भी लिख सकते हो, कौन से states हैं, ये भी मैंने आपको बताया था, UP, West Bengal, कुछ parts of Madhya Pradesh, छक्तिसगर, ठीक है ना, क्या आप बिलीफ करते हो, Green Revolution ने हमारे इंडिया को self-sufficient बनाया है, तो yes बचो, post-independence, जब हमने Green Revolution का इस्तमाल किया, तो हमारे देश की population को देखते हुए, production जो है, वो चार गुना बढ़ गई, साथी साथ हमने better techniques, technologies, और आपका क्या कहते हैं उसको, chemical, fertilizers, अच्छी अच्छी चीज़े यूज़े यूज़े जिसे हमारा, production काफी ज़्यादा improve हुई, और food available हो गया, बहुत सारा section ऐसा है, जो still without food है, क्यों, क्योंकि आपको बताया गया है, कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जो chronic और seasonal hunger face करते हैं, जहां पर आप example भी दे सकते हूँ, अगर कोई disaster आज़े तो कैसे होगा बच्छो, यह आपको calamity वाले portion में, मैंने आपको बताया है, कि shortage of food हो जाती है, जिससे food का price rise हो जाता है, इसलिए self-sufficiency बहुत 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 आवश्यक है, कि हो, food का, वो याद है, आपने कहानी सुनी भी है, कौनसी थी बहुत तुफान आता है, चीटियां कहाना secure कर रही होती है, और बंदर कहते हैं, तुम पागल हो गई हो, तुम क्यूं कर रही हो खाना secure, और वो कहते हैं कि कोई कलामिटी आने वाली है, तो बंदर कहते हैं, तुम करो काना यह करता, मैं नहीं कर रहा, और जब आती है कलामिटी, वो उतना भूखा मर रहा होता है, फिर उनकी हेल्प करती है, तो फूड हमेशा अवैलेबल होना चाहिए, जब करोना आने वाला था, तब भी लोगों ने राशन भर लिया था अपने घर में, कि कभी-कभी राशन के लिए ही हम भूखे न रह जाएं, डिफ्रेंशेट बिट्वीन सीजनल और क्रॉनिक हंगर आप बताएंगे, तबूलर फिर्म में भी आप इसको कर सकते हैं, हमारी गवर्मेंट ने क्या किया है, फूड सेक्यॉरिटी के लिए, तो वेटा हमारी गवर्मेंट ने स्कीम लेके आई है, अन्तियोद्ध औन योजना लेके आई है, पीडियाशेट सिस्टेम लेके आई है, अधन पूर्णा स्कीम लेके आई है बफर स्टॉक क्या है क्यों क्रिएट किया गया है तो बफर स्टॉक क्रिएट किया गया है उन सेक्षिन ऑफ सुसाइटीज को फूड अवैलेबल कराने के लिए जो आक्चली अफॉर्ड नहीं कर सकते हैं तो फूड कॉर्परेशन इसका जिम्मा उठाया है मिनमम सपोर्ट प्राइस के बारे में आपको यहां पर बताना है इश्यू प्राइस जिस पर आपको अच्छा एक सेगें मैं के करके लुग जाओं के तुम लोग को होगे कही कि माम हमें नोट नहीं करने दिया यह लोगई लेते जो पहले क्वेशन का स् one two three cata dusraika screenshot one two three cacha these rika screenshot one two three cacha cha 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 do you believe green revolution come on Jali Ali करते जाओ fifth question okay sixth question seventh question is kaha gaga eighth question कर लो ninth ninth दी सुर्ण उसे क्या आगेगा ninth 10th minimum support price buffer stock issue price fair price shops सब के उपन नोट लिखने वाला question नहीं क्या प्रॉब्लम्स है जो राशन शॉप में आती हैं स्वी जोड ले लो मैं समझा रही हूं राशन शॉप को फ्राय फ्रायर प्राइश शॉप भी कहा जाता है जहां पर basic समान रखा जाता है और यह items जो हैं बहुत low rate पर अवैलेबल कराये जाते हैं लेकिन इनकी quality उतनी अच्छी नहीं होती है ration shop mal practices करते हैं यह लोग कभी कभी regularly shop open नहीं करते हैं और यह लोग wrong entries करते हैं कितना कितने लोगों ने लिया note on the role of cooperatives three shot government के साथ साथ cooperative भी बहुत अच्छा रोल प्ले कर रहे हैं और अभी जो मैंने आपको पूरा समझाया Amul वाला Mother Eri वाला Tamil Nadu वाला A.D.S वाला वो सारा इसमें आएगा three shot और इसी के साथ मेरे प्यारे प्यारे चुन्नू मुन्नू बच्चो हमारा food security chapter होता है completely खतम one shot is over और इसे के साथ हमारी economics भी over हो गई है और जल्द ही science and one की आप पर free test conductor वाने वाली हूं मैं जहां पर हम पूरी economics को एक दम test लेने वाले है तो बस बचो जल्दी से तयार हो जाओ उसके लिए भी उसके लिए भी ready रहना है हां बिलको लिग दम चलिए तो see you all in the next video, next video कौनसी चाहिए मुझे दो options में ले रही हूं आपको मैं geography climate तक करा चुक हूँ तो natural vegetation या फिर civics मैं electoral तक करा चुक हूँ working office institution इन दोरो chapter में से कौनसे chapter लोगे मुझे comments में voting कर देना मैं बड़ी confused जाती हूँ नहीं तो मैं उसकी बीटी बनाने शुरू कर दूँगी तो comments में बता दीजेगा कौनसे chapter next है ये, see you all in the next video ये chapter पढ़के रखना है, कोई भी doubt हो तो comments में लिखना है Bye bye, पढ़ते रहना है, all the very best for your exams and for your 9th class Bye bye